हेलो दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल rk centre पे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं Ranchi university semester two IVS IVS paper का क्वेश्चन आंसर, ठीक है, जिसमें से हम लोग पढ़ेंगे मशरूम कल्टीवेशन के बारे में। इसमें हम लोग जानेंगे कि मशरूम कल्टीवेशन से किस प्रकार का क्वेश्चन आएगा, ठीक है, और जिसका आईवीएस पेपर है उसका किस प्रकार का क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन को डील करेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन को जानेंगे। देखिए, उसमें से पहला आपका क्वेश्चन था, जो क्वेश्चन आपको आएगा ये इसमें रिलेटेड क्वेश्चन है कि मशरूम क्या है तथा इसके इतिहास के बारे में चर्चा करें, ठीक है। आपका सिलेबस भी यही है, ठीक है। क्वेश्चन जो है आपका, जो हम लोग को पढ़ना है यही है कि मशरूम इतिहास, मशरूम के इतिहास के बारे में हम लोग को जानना है, ठीक है। तो क्वेश्चन इसलिए आप लोग को यही डाला गया है कि मशरूम क्या है तथा इसके इतिहास के बारे में चर्चा करें, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग मशरूम के जान-, बारे में जानेंगे कि मशरूम होता क्या है। तो अगर, अगर नॉर्मली अगर हम लोग जानना चाहते हैं ना, तो मशरूम अगर घर तरफ किसी को भी पूछिएगा तो वो, वो भी आपको बता सकता है कि मशरूम क्या होता है, ठीक है। घर तरफ मशरूम को खुखड़ी के नाम से जाना जाता है। घर तरफ के आसपास लोग सब लोग उसको खुखड़ी के नाम से ज़रूर जानते हैं, ठीक है। अगर आप किसी अपने दादाजी के, अपने दादाजी को, अपने दादी को पूछिएगा तो वो आपको बता सकते हैं कि खुखड़ी क्या होता है, सो ठीक है। और लोग इसको चाव से भी खाते हैं, ठीक है। अब जानते हैं इसके बारे में, इसका परिचय जानते हैं, मशरूम क्या चीज़ है। देखिए, मशरूम का परिचय लिखा हुआ, हजारों वर्षों से विश्व भर में मशरूमों की उपयोगिता भोजन और औस-, औषध दोनों ही रूप में की जा रही है। मतलब हजारों वर्ष पहले जो था ना, पूरा विश्व में, ठीक है, मशरूम का जो प्रयोग है वो भोजन के लिए भी किया जाता है और औषधि के लिए भी, मतलब दवा दारू के दवा के लिए भी किया जाता है, ठीक है। ये पोषण का भरपूर स्व-, स्रोत है, ये जो इससे जो है ना भरपूर प्रो-, पोषण हम लोग मिलता है, ठीक है। और स्वस्थ खादों का एक बड़ा हिस्सा बनाते हैं। और ऐसा क्या मतलब हम लोग का जो स्वास्थ्य है ना, ये क्या रख-, क्या रखता है, सुरक्षित रखता है, ठीक है। मतलब विटामिन मिलता रहता है इससे हम लोग को। लेकिन अब मशरूम में वसा की मात्रा बिल्कुल कम होती है, मतलब मशरूम जो है खुखड़ी में जो है वसा की मात्रा बहुत कम होती है। इससे मतलब अगर आप खाइएगा तो आपका पेट बाहर नहीं निकलेगा। विशेषकर प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की तुलना में और इस वसायुक्त भाग में मुख्यतः लिनो, लिनोलिक अम्ल जैसे वसायुक्त अम्ल होते हैं, ठीक है। ये स्वस्थ हृदय और हृदय संबंधी प्रक्रिया के लिए आदर्श भोजन हो सकता है। पहले मशरूम का सेवन विश्व के विशिष्ट प्रदेशों और क्षेत्रों तक ही सीमित था, पर वैश्वीकरण के कारण विभिन्न संस्कृतियों के बीच संप्रेषण और बढ़ते हुए उपभोक्तावाद ने सभी क्षेत्रों में मशरूम को पहुंचा को पहुंच को सुरक्षित कर दिया। मतलब क्या हुआ कि पहले जो था मशरूम जो था एक लिमिट में था, ठीक है, मतलब कहीं ये बेचा उचा नहीं जाता था, ठीक है। लेकिन जैसा विनिमय आया, ठीक है, संप्रेषण आया, तो बात विचार के जरिए से जो है ना ये फैलता गया, और जब फैलता गया तो पूरा विश्व भर में इसका प्रचार हो गया, ठीक है। और पूरा विश्व भर में भर में इसका प्रसिद्धि भी हासिल हो गया, जिसके कारण ये पूरा विश्व भर में क्या हो गया, फैल गया। सबको, सब लोग इसको मशरूम के नाम से जानने लगे, ठीक है। ये जानने लगे कि इसको जो ये खाद्य पदार्थ है, इसको मतलब इसको खाया जाता है, ठीक है, ये भोजन के लिए युक्त होता है, इसको औषधि के लिए इसको युक्त युक्त करते हैं, ठीक है। देखिए आगे लिखा हुआ है कि मशरूम तेज़ी से विभिन्न पाक पुस्तक और रोज़मर्रा के उपयोग में अपना स्थान बना रहे हैं। देखिए बोल रहा है कि मशरूम जो है बहुत तेज़ी से जो है ना सब्जी वगैरह जो है इसके लिए अपना अपना हक जमा रहा है, ठीक है। सब्जी के तौर पे ये सबका जगह ले रहा है ये। आगे लिखा हुआ उपभोग की चालू प्रवृत्ति मशरूम निर्यात के क्षेत्र में बढ़ते अवसरों को दर्शाती है, ठीक है। मतलब अगर हम लोग अभी देखें तो मशरूम का जो कल्टीवेशन है, खेती जो है, ठीक है, वो अभी विशेष तौर पे किया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि इसका मांग जो है बाज़ारों में बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, ठीक है। और ख़ास करके बरसात के दिनों में जो है ना इसका मांग और बढ़ जाता है, क्योंकि ये जिसमें बारिश पहला पहला बारिश होता है उस समय इसका उपजाऊ बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। अब देखिए पहले तो हम लोग जाने हैं कि मशरूम का इतिहास क्या था, मतलब परिचय क्या था, उसका परिचय के बारे में हम जाने, ठीक है। अब जाने कि मशरूम का जो खेती था उसका इतिहास क्या, मतलब मशरूम का खेती पहले कैसे किया जाता था, किस प्रकार से किया जाता था, इसके बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। लिखा हुआ ग्रीक लोगों ने पहली बार मशरूम को भोजन के रूप में अपनाया, मतलब मशरूम को जो है पहली बार किसने यूज़ किया, ग्रीक लोगों ने, ठीक है। ग्रीक लोगों ने पहली बार जो है इसको भोजन के रूप में अपनाया था। उन्नीस सोलह सौ पचास में बोनेफॉन्स ने पहली बार मशरूम की खेती का आविष्कार किया, मतलब पहली बार मशरूम का खेती कब किया गया था, 1650 में। आपको ये ऑब्जेक्टिव तौर के भी पूछ सकता है, एमसीक्यू पूछ सकता है कि मशरूम का खेती जो है किसके द्वारा किया गया था, ठीक है, और कब से स्टार्ट किया गया था। तो किसके द्वारा पूछा जाएगा, तो हो जाएगा बोनेफेंस ने, और कब पूछा जाएगा तो 1650 ईस्वी में, ठीक है। लिखा हुआ साल उन्नीस सौ बावन में कलपेपर्स ने एक किताब कंप्लीट हर्बल लिखी, जिसमें उन्होंने मशरूम की खेती के बारे में जिक्र किया, ठीक है। उन, एक बार हुआ क्या कि उन्नीस सौ बावन ईस्वी में जो है ना एक कलपेपर्स क्या नाम के व्यक्ति थे, उन्होंने क्या किया, अपना एक किताब लिखा कंप्लीट हर्बल, ठीक है, जिस जिसमें वो क्या बताया कि मशरूम के खेती के बारे में जिक्र करते हैं, वो बताते हैं कि मशरूम का खेती किस प्रकार से किया जाता है, ठीक है, मशरूम की खेती के लिए क्या क्या चीज़ नेसेसरी है, क्या चीज़ ज़रूरत है, इसके बारे में वो क्या करते हैं उस, उसमें बताते हैं, जिक्र करते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, धीरे धीरे जो है इसका जो था मशरूम का जो कल्टीवेशन का प्रक्रिया जो था वो धीरे धीरे बढ़ने लगा, ठीक है। जितने भी विद्वान लोग थे धीरे धीरे क्या करने लगे, इसका विवरण लिखने लगे, ठीक है, कि किस प्रकार से हम मशरूम का खेती करेंगे, ठीक है। अब देखिए वहीं पे लिखा हुआ है फ्रेंचमैन डी टूर्नेफॉर्न ने 1707 ईस्वी में पेरिस में मशरूम उगाने का विवरण लिखा, मतलब मशरूम किस प्रकार से उगाया जाएगा इसके बारे में क्या किया, वो विवरण बताया, ठीक है, और प्रकाशित किया और उसको पब्लिश कर दिया।
उनके द्वारा बताए गए तरीके आज के तरीकों के समान है। मतलब वो जो तरीका पहले बताए थे कैसे हम लोग मशरूम का कल्टीवेशन करेंगे, ठीक है, वो तरीका आज के तरीके से सेम टू सेम मिलता है। आगे लिखा हुआ है उन्नीस सौ उनासी में एबे कॉम्बाइन ने मशरूम की खेती पर एक किताब लिखी। मतलब क्या किया था, उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में भी एक किताब लिखा गया था मशरूम कल्टीवेशन पे, ठीक है, कि किस प्रकार हम मशरूम की खेती करेंगे ताकि वो बढ़िया से उपजाऊ हो सके। अब देखिए इसके आगे फिर से हम लोग जानेंगे। देखिए लिखा हुआ है 1800 में फ्रांसीसियों ने पेरिस के आसपास खदानों में जमीन के नीचे घोड़े की खाद पर मशरूम उगाना शुरू किया। मतलब हुआ क्या कि जब फ्रांसीसी लोग जो थे वो क्या किया, 1800 ईस्वी में वहाँ पे जितने भी खदान थे, ठीक है, ज़मीन के नीचे जो खदान थे, ठीक है, उसमें क्या किया, घोड़े का जो मलमूत्र था, ठीक है, वहाँ का जो खाद मतलब क्या जो जो कूड़ा कचरा का जो ढेर था उसमें क्या किया उन्होंने मशरूम उगाना शुरू किया। मतलब जहाँ पे गंदगी था ना, गंदगी के क्षेत्र में वो लोग क्या किए, मशरूम उगाना स्टार्ट किए, ठीक है, जिसे ढेर बे ढेर कर दिया गया और प्राकृतिक रूप से गर्म होने दिया गया। मतलब क्या किया, उसको ढेर जो था वहाँ पे जो कूड़ा कचरा का ढेर था उसको ढेर कर दिया गया, मतलब एक जगह जमा कर दिया गया, ठीक है, और प्राकृतिक रूप से उसको गर्म होने दिया गया, पूरा गर्म गर्म किया गया, ठीक है। परिणामी खाद को लंबे मेड़ों में बिछाया गया और घास के मैदानों या मिल पाथों से खोदे गए स्पोन से टीका लगाया गया जहां घोड़े रौंद रहे थे। यह महज संयोग की बात है कि उस उस खाद से किसी को मशरूम की फसल मिल जाए, ठीक है। मतलब वो लोगों ने क्या किया, पहले वो खाद जमा किया, ठीक है, जमा करके उसको एक जगह इकट्ठा किया, इकट्ठा करके उसको प्रकृति के द्वारा गर्म होने के लिए छोड़ दिया गया, ठीक है। जब गर्म हो गया उसको एक जगह सुखा दिया गया। अब सुखाने के बाद जो है उस पर जो है ना उसको घोड़े को रौंदाया गया, मतलब घोड़े को दौड़ाया गया उसके ऊपर, ठीक है। उसके बाद जो है उसके ऊपर मशरूम का फसल लगाने का प्रक्रिया शुरू किया गया। अब लोग देख रहे थे कि क्या ये प्रोसेस सफल होता है कि नहीं होता है, अगर होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो भी ठीक है। अब देखिए इसके आगे फिर से लिखा हुआ है कि इंग्लैंड, फ्रांस और यूरोप के लोग अमेरिका में मशरूम की खेती की तकनीक लेकर आए। मतलब इंग्लैंड के जितने भी लोग थे, फ्रांस के जितने भी लोग थे और यूरोप के जो लोग थे, ठीक है, उन लोग क्या किए, अमेरिका में आए, ठीक है, और अमेरिका में जो है ना मशरूम के खेती का तकनीक लेकर के आए, ठीक है, कि किस प्रकार से मशरूम का खेती करें कि वो उपजाऊ हो, बढ़िया तरीके से हम लोग को वो मिल पाए। अब हुआ क्या कि अठारह सौ वर्ष अठारह सौ पचासी ईस्वी में के दौरान इन लोगों ने न्यूयॉर्क के ग्रीन हाउस में मशरूम की खेती शुरू किया। उन लोगों ने क्या किया, अठारह सौ पचासी ईस्वी में जो है ना न्यूयॉर्क के ग्रीन हाउस में मशरूम की खेती शुरू कर दिया, ठीक है। सोरेन रासमुसेन ने वर्ष अठारह सौ बानवे ईस्वी में वेस्ट टाउन में मशरूम की खेती शुरू की। मतलब एक और जो व्यक्ति थे सोर, सोरेन रासमुसेन ने क्या किया, अठारह सौ बानवे ईस्वी में जो है ना वेस्ट टाउन में मशरूम की खेती शुरू कर दिया, ठीक है। उन्होंने अठारह सौ चौरानवे में एक कमरे में मशरूम की खेती का प्रदर्शन किया। उन्होंने क्या किया कि अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में एक कमरे में जो है ना मशरूम का खेती का प्रदर्शन किया, मतलब बताया कि किस प्रकार से मशरूम का खेती करेंगे ताकि वो उपजाऊ रहे, ठीक है।
वहाँ पे क्या हुआ कि वो लोग जो थे वहाँ जब वो खेती करना स्टार्ट किए तो वो वे लोग जो थे ना मशरूम की खेती में दो महत्वपूर्ण समस्याओं को हल करने में सफल रहे। मतलब मशरूम का खेती में जो जो प्रॉब्लम आ रहा था उसको हल करने में वो सफल रह गए, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने मशरूम का रोग, मशरूम रोग, ठीक है, का कारण खोजा और सल्फर का फ्यूमिगेट, फ्यूमिगेट करना शुरू किया। मतलब इसके बारे में खोज करना शुरू किया कि क्या मशरूम से, मशरूम खाने से कोई प्रॉब्लम होता है क्या, हमारे बॉडी में इफेक्ट होता है क्या। और दूसरी बात, वे बांझ अंडे प्राप्त करने के उद्देश्य से बीजाणुओं को अंकुरित करने में सक्षम थे, ठीक है। मतलब उसके साथ साथ वे लोग और कुछ कर रहे थे ताकि ये जो था, जो मशरूम कल्टीवेशन था उसका सफल रहे, ठीक है। देखिए लिखा हुआ है, यह शायद वैज्ञानिक रूप से नियंत्रित मशरूम उगाने का सबसे महत्वपूर्ण योगदान था। मतलब ये जो था वो लोग वैज्ञानिक के तरह मतलब तरफ से साइंटिस्ट का नियंत्रण रख करके वो लोग क्या कर रहे थे, मशरूम उगा रहे थे, ठीक है। इस प्रक्रिया से, इस प्रक्रिया का पेटेंट करवाया गया, मतलब इस प्रक्रिया का जांच करवाया गया, लेकिन ऐसा प्रतीत नहीं हुआ कि इसका व्यावसायीकरण किया गया था। मतलब ऐसा, लेकिन इसके बावजूद जो था ऐसा पता नहीं चला उन लोगों को कि इसका जो था व्यवसायीकरण किया गया था, मतलब इसको कहीं से भेजा भेजा गया था या कहीं से लाया गया था, ठीक है। और 1902 ईस्वी में कॉर्ड की मिस फर्ग्यूसन ने बीजाणुओं के अंकुरण के लिए विस्तार से विधि का वर्णन किया। मतलब उसके बाद क्या किया कि 1902 ईस्वी में जो है ना मिस फर्ग्यूसन ने क्या किया, बीजाणुओं मतलब जो मशरूम का जो कल्टीवेशन है उसका बीज, ठीक है, उसको बीज को अंकुरित करने के लिए ना उसका विधि तैयार किया, ठीक है, किस प्रकार से हम उसका बीज को अंकुरित करेंगे, ठीक है, ताकि वो पैदावार हो सके, ठीक है। जैसे हम लोग आलू रोपते हैं तो आलू को, आलू को पहले पा उसको डालते हैं ना पास में, ठीक है, तो वह क्या होता है, अंकुरित होता है धीरे धीरे, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे जो है उसको अंकुरित करने के लिए विधि तैयार किया गया कि किस प्रकार से उसको हम अंकुरित किया जा सके, ठीक है। अभी देखिए हम लोग उधर जाने थे कि उधर मतलब भारत छोड़ करके दूसरे देशों में किस प्रकार से मशरूम का खेती किया जा रहा था, ठीक है। लेकिन अब हम लोग जानेंगे अगला पॉइंट में कि भारत में मशरूम की खेती, मतलब भारत में मशरूम का खेती कब से स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो भारत में संभवतः अठारह सौ छियासी ईस्वी में एन डब्ल्यू न्यूटन द्वारा मशरूम की कुछ बेहतरीन नमूनों की पहचान की गई, मतलब उन्हें उगाया गया, ठीक है। मतलब यहाँ पे क्या किया गया, अठारह सौ छियासी ईस्वी में जो है ना न्यूटन द्वारा मशरूम का कुछ बेहतरीन नमूनों का पहचान किया गया था। मतलब यहाँ पे मशरूम उग रहे थे, ठीक है, लेकिन उसका पहचान किसके द्वारा किया गया, एन डब्ल्यू न्यूटन के द्वारा, ठीक है। उसके बाद क्या किया वो कि कोलकाता में एग्रीकल्चर जो सोसाइटी ऑफ इंडिया जो वार्षिक शो होता है ना, वहाँ पे क्या किया, इसका प्रदर्शन किया, उसको दिखाया कि हाँ हम मशरूम का कल्टीवेशन कर सकते हैं, इसमें जो था हम लोग को फ़ायदा है, मतलब इसके बारे में फ़ायदा बताया, ठीक है।
देखिए आगे लिखा हुआ है कि बोस एक निर्जलित गोबर माध्यम पर दो एगारिक्स को विकसित करने में सफल रहे, ठीक है, जिसका विवरण 1926 ईस्वी के दौरान नागपुर में आयोजित भारतीय विज्ञान कांग्रेस के प्रकाशित किया गया। मतलब हुआ क्या कि वे जो है ना उसको अंकुरित करने में कहाँ से सक्षम रहे थे, गोबर के खाद पे, ठीक है, गोबर के खाद पे वो क्या किए थे, उसको अंकुरित किए थे, ठीक है। अब देखिए इसके आगे हम लोग जानेंगे, देखिए हुआ क्या कि घोड़े के खाद पर मशरूम उगाने की विधि पर बोस और बोस द्वारा विस्तार की चर्चा की गई थी। मतलब हुआ क्या कि घोड़े के खाद पर लोग क्या किए, मशरूम उगाने का ऐसा सोचे थे, ठीक है, कि हम लोग क्या करेंगे, घोड़े के खाद पर मशरूम को उगाएंगे, ठीक है। कि उसमें देखिए जिसमें हम लोग धान का खेती करते हैं ना, उसमें गोबर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। गोबर का प्रयोग से क्या होता है कि वो उसमें जो अन्न का जो पैदावार है ना, उससे क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे क्या किया, वो लोग मशरूम का खेती करने के लिए गोबर का प्रयोग करने लगा, ठीक है। फिर बाद में क्या हुआ, बाद में पैडविक उन्नीस सौ इकतालीस में कहा कि ये बिस्पोरेशन की खेती का प्रयास पूरी दुनिया में किया गया, ठीक है। हालांकि धान के भूसे के मशरूम की खेती का पहला सफल प्रयास थॉमस और उसके समूह द्वारा उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में कोयम्बटूर में किया गया। अब देखिए हुआ क्या, जब वहाँ से सब कुछ खत्म हो गया, ठीक है, तो अब क्या करने लगे कि धान के भूसे पे, ठीक है, धान के भूसे पे वो लोग क्या करने लगे, मशरूम का खेती करने लगे, क्योंकि धान का भूसा जो ना हल्का होता है, ठीक है, तो हल्के जगह पे ना ये अंकुरित जल्दी होता है कुछ चीज़, ठीक है। तो लोग क्या किए, धान के भूसे पे जो है ना मशरूम का खेती करना शुरू किए, ठीक है। इसका जो सफल प्रयास जो था थॉमस और उनके समूह द्वारा किया गया था, उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में किया गया था। और कहाँ पे किया गया था, कोयम्बटूर में किया गया था, ठीक है। तो ये इसका वीडियो, ये जो वीडियो था इसमें हम लोग जान चुके थे कि मशरूम का खेती किस प्रकार से किया गया, ये भारत में कब आया, इसका इतिहास क्या हुआ, ठीक है। अब अगर आप लोग का इसका कुछ और क्वेश्चन है तो हमको बताइएगा कमेंट में, ठीक है, इसका दूसरा क्वेश्चन भी डाल दिया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।